हार गया मतलब अब तुम दोनों जुआरी भी हो गया।
ओ, तो तुम्हें अभी पता चला है कि हम दोनों जुआ भी खेलते हैं।
जब हजार हजार रुपए का पैंट शर्ट और जूता मोजा खरीद कर लाते थे।
मेरा दोनों बेटा नालायक निकला, पढ़ाई लिखाई तो दूर, मैं उसे अच्छा संस्कार भी नहीं दे पाई। मैं सुलेखा जैसी सुशील बेटी को हमेशा धुतकारती रही, उसे कभी माँ का प्यार नहीं दे पाई। आज एक तरफ जहाँ सुलेखा की पढ़ाई लिखाई और संस्कार की चर्चा हो रही है, तो दूसरी तरफ इन दोनों नालायकों की गुंडागर्दी की चर्चा हो रही है। मैं एक अच्छी माँ नहीं बन सकी, मैं एक अच्छी माँ नहीं बन सकी।
मम्मी, मुझे आज एक mobile चाहिए।
हाँ मम्मी, सिर्फ 15,000 दो, हमें आज एक mobile चाहिए।
अभी तक तुम दोनों एक दर्जन से ज्यादा mobile खरीद चुके हो। एक ही सप्ताह पहले तो नया mobile खरीदा था,
वो mobile खो गया।
खो गया।
झूठ क्या बोलते हैं मम्मी, वो mobile रवि जुआ में हार गया।
क्या जुए में हार गया? मतलब अब तुम दोनों जुआरी भी हो गया।
ओ, तो तुम्हें अभी पता चला है कि हम दोनों जुआ भी खेलते हैं।
जब हजार हजार रुपए का पैंट शर्ट और जूता मोजा खरीद कर लाते थे तब तो नहीं पूछती थी कि ये कहाँ से खरीदा।
और जब जुए में कई बार तो जीता, आज एक mobile हार गया तो हाय तौबा क्यों मचा रही हो? जल्दी से सूटकेस खोलो और 15,000 रुपया दे दो।
मैं अब एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगी तुम दोनों को।
नहीं दोगी तो सूटकेस ही पर हो जाएगा।
चोर लंपट कहीं का।
चोरी करना तो तुम्ही ने सिखाया मम्मी। याद है बचपन में जब स्कूल से पेंसिल कट्टर चुरा कर लाते थे, उसे लौटाने के बदले चुपचाप रख लेती थी।
और जब खाना मांगते थे तो बोलती थी खाना खाएगा कि फ्री फायर खेलेगा, और mobile में हाथ में mobile थमा देती थी।
खुद भी mobile में व्यस्त, हम सबको भी mobile में व्यस्त।
और आज mobile मांगता हूँ तो नौटंकी करती है। किसान, ऐसे बात नहीं बनेगा, तुम मम्मी का हाथ पकड़ो और मैं सूटकेस लेकर भागता हूँ।
रवि रुको, किशन छोड़ो मुझे, रुको रवि। सुलेखा, सुलेखा, हे भगवान मुझे उठा ले। मैं एक अच्छी माँ नहीं बन सकी, अब किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रही।
अरे सुलेखा की माँ, तुम रो रही हो?
जब संतान ही कुपात्र निकले तो रो नहीं तो हंसू। अब मेरे आंखों में आंसू ही आंसू है किरण की माँ, आंसू ही आंसू।
अरे पगली, तू अफसर बिटिया की माँ बन गई है, अफसर बिटिया की माँ।
क्यों जले पे नमक छिड़क रही हो किरण की माँ? मेरा भाग तो वैसे ही फूटा है।
मजाक मत समझो सुलेखा की माँ, आज ही रिजल्ट आया है। सुलेखा बीपीएससी कंप्लीट कर ली है। पूरे गांव में अफसर बिटिया जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं।
सच कहती हो किरण की माँ, मेरी बेटी अफसर बन गई, मेरी सुलेखा अफसर बन गई। किरण की माँ।
हाँ पगली हाँ, तू भी सुन, जिंदाबाद की आवाज यहाँ तक आ रही।
किरण की माँ, मेरी बेटी अफसर बन गई तो क्या मुझे गले लगाएगी? क्योंकि मैं उसे कभी दुलार से गले नहीं लगाई। तू भी तो हमेशा मुझे बेटा और बेटी में फर्क समझाती रही किरण की माँ।
हमारे गांव की बेटी कैसी हो?
सुलेखा कुमारी जैसी हो। मम्मी, मम्मी ये देखो, आपकी बेटी अफसर बन गई। मम्मी, अब तो मुझसे कोई शिकायत नहीं है ना आपको?
कैसी बात कर रही हो मेरी बच्ची?
हमारे गांव की बेटी कैसी हो?
सुलेखा कुमारी जैसी।
आंटी, अब तो आप समझ गई होंगी कि बेटा और बेटी में कोई फर्क नहीं होता।
मेरी मती मारी गई थी बेटी, मेरी आत्मा मुझे धिक्कारती है अपनी घटिया सोच पर। ऋषिका ठीक ही कहती थी कि mobile बच्चों के लिए जहर होता है, जहर। mobile का दुरुपयोग कर आज मेरा दोनों बेटा नालायक निकला और mobile का सदुपयोग कर मेरी सुलेखा अफसर बन गई।
यही जागृति समाज में लानी है आंटी। जितना समय हमारे भाई बहन फोन पे बर्बाद करते हैं, गेम्स खेलने में, रील्स देखने में, उतना समय अगर अध्ययन करेंगे तो एक सुलेखा क्या, कई सुलेखा डॉक्टर, ऑफिसर, टीचर बन के अपने परिवार और समाज का नाम रोशन करेंगी।
तब तो आज से हमारा एक ही अभियान है, दुर्वृत्तियों को जड़ से मिटाना है।
जागृति समाज में लाना है।
दुर्वृत्तियों को जड़ से मिटाना है।
जागृति समाज में लाना है।
दुर्वृत्तियों को जड़ से मिटाना है।
जागृति समाज में लाना है।
धन्यवाद।